हेलो दोस्तों, स्वागत है CHAUHAN PROPERTIES में। दोस्तों आज आपके लिए बहुत ही खूबसूरत मकान लेके आए हैं दोस्तों। जैसे कि आप देख पा रहे हैं फ्रंट जो एलिवेशन है काफ़ी शानदार है। मकान के सामने आपको 20 फीट की रोड मिल जाती है। देखिए पार्किंग टाइल्स भी लगा के दी जा रही हैं, प्लस ग्रेनाइट का यूज़ किया गया है। पार्किंग स्पेस आप देख पा रहे हैं, यहाँ पर आपको टू व्हीलर का पार्किंग स्पेस मिल जाता है। टाइल वर्क भी आप देख पा रहे हैं, इटालियन टाइल्स का इसमें इस्तेमाल किया गया है। प्रॉपर विंडोज़ दी गई हैं और देख सकते हैं चौखट सारी लोहे की रहेंगी, जिससे कि फ्यूचर में भी कोई दीमक का खतरा ना रहे। जैसे आप एंटर करते हैं काफ़ी अच्छा ओपन एरिया नज़र आता है आपको। इसको आप अपना लिविंग एरिया या फिर डाइनिंग एरिया बना सकते हैं। फ्रंट में आपको दोस्तों एक कमरा मिल जाता है और देख पा रहे हैं साइज़ की बात करें तो 10 बाई 11 का कमरा रहेगा। इसके अंदर आप देख पा रहे हैं प्रॉपर विंडो दी गई है वेंटिलेशन के लिए। सामने आपको 20 फीट की रोड मिल जाती है। आसपास काफ़ी सारे मकान बने हुए हैं। प्रॉपर्टी ये फ्री होल्ड है, इंडिपेंडेंट प्रॉपर्टी रहने वाली है। इसमें ज़मीन भी आपकी रहेगी। बाकी देख पा रहे हैं बीच में आपको लिविंग एरिया मिल जाता है, इसको आप डाइनिंग एरिया की तरह भी इस्तेमाल कर सकते हैं। एल टाइप की मॉड्यूलर किचन मिल जाती है। किचन की क्वालिटी भी आप देख पा रहे हैं अच्छी दी गई है, काफ़ी शानदार किचन की क्वालिटी आपको मिल जाती है। बाथरूम एक बार आपको दिखाऊं तो बाथरूम आप देख पा रहे हैं काफ़ी अच्छा स्पेस बाथरूम का मिल जाता है। इसके अंदर आपको सारी फिटिंग्स मिल जाती हैं। सात फुट का टाइल वर्क देखने को मिल जाता है। वॉश बेसिन लगा के दिया जा रहा है, सीट्स लगा के दी जा रही हैं। प्रॉपर वेंटिलेशन आपको मिल जाता है बाथरूम के अंदर भी। स्पेस बाथरूम का आप देख पा रहे हैं काफ़ी शानदार है। वॉश बेसिन बाथरूम के अंदर भी मिल जाता है और बाथरूम के बाहर भी मिलने वाला है। फ्रंट में आप देख पा रहे हैं किचन जो दी गई है वो एल टाइप की मिल जाती है। इसमें भी आप देख सकते हैं सिंक दी गई है और सारी फिटिंग्स लगा के दी जा रही हैं। प्रॉपर विंडो दी गई है वेंटिलेशन के लिए। तो काफ़ी अच्छा ओपन एरिया मिल जाता है। कैबिनेट्स की क्वालिटी भी आप देख पा रहे हैं, काफ़ी अच्छी क्वालिटी के कैबिनेट्स और रैक्स इसमें यूज़ किए गए हैं, जिससे कि आप अपने बर्तन ईजिली यहाँ पर रख सकें। 80 गज की दोस्तों ये प्रॉपर्टी मैं आपको दिखा रहा हूँ। एक कमरा आपको पीछे मिल जाता है, एक फ्रंट में मिल जाता है। टाइल वर्क देख पा रहे हैं काफ़ी शानदार है। इसके अंदर आपको प्रॉपर शाफ्ट भी दी गई है वेंटिलेशन के लिए। आप चाहे तो यहाँ पर अपना वॉशिंग एरिया भी बना सकते हैं। पीछे टंकी भी दी गई है पानी का इस्तेमाल करने के लिए। मकान में आपको सारी बिजली की फिटिंग्स करा के दी जा रही है। मकान बिल्कुल आपको रेडी टू मूव मिलने वाला है। मकान की लोकेशन की बात करें तो ये लोकेशन मानसरोवर पार्क है। कॉलोनी का नाम मानसरोवर पार्क है और जो लोकेशन है वो लाल कुआँ गाजियाबाद की लोकेशन है। डिस्टेंस की बात करें लाल कुआँ से, मतलब एक से डेढ़ किलोमीटर की दूरी रहेगी लाल कुआँ से। सीढ़ियों पे भी आपको सारा ग्रेनाइट का वर्क देखने को मिल जाता है। अभी यहाँ पर एसएस की रेलिंग लगना बाकी है सपोर्ट के लिए। अभी दोस्तों आपको दिखा दूँ, छत दिखाने वाला हूँ। इसमें दोस्तों छत भी आपकी रहेगी और ज़मीन भी आपकी रहने वाली है। छत आप देख पा रहे हैं यहाँ पर टाइल्स लगा के दी जा रही हैं, जिससे कि गर्मी नीचे तक ना जाए। पानी की टंकी की फिटिंग्स करा के दिए जा रहे हैं और आप देख पा रहे हैं दोस्तों जाल दिया गया है प्रॉपर वेंटिलेशन के लिए। मकान आप देख पा रहे हैं काफ़ी अच्छे मकान चारों तरफ बने हुए हैं। ऑलरेडी काफ़ी सारी फैमिली यहाँ पर रह रही हैं। आप चाहें तो इसके ऊपर भी तीन मंजिल और बना सकते हैं। टोटल चार मंजिल आप बना सकते हैं, एक मंजिल हम बना के दे रहे हैं आपको।
और दोस्तों, प्रॉपर्टी पे 80 परसेंट लोन की सुविधा भी अवेलेबल है। अगर आप चाहें लोन लेना तो आप इस पर ईजिली लोन भी अवेलेबल हो जाएगा। मात्र 20 परसेंट दे के आप मकान में शिफ्ट हो सकते हैं। अगर हम मकान की कीमत की बात करें तो 35 लाख रुपए डिमांड है मकान की, जिसमें आप केवल 20 परसेंट दे के शिफ्ट हो सकते हैं। मतलब कि मात्र सात लाख रुपए में आप मकान के अंदर शिफ्ट हो सकते हैं। बाकी आपका लोन हो जाएगा, बैंक से ईएमआई आपकी बन जाएंगी। बाकी दोस्तों, ज़्यादा जानकारी के लिए आप कॉल कर सकते हैं दिए गए नंबर पर, या फिर मुझे फॉलो कर लें Telegram पे। सारी जानकारी आपको Telegram पर मिलती रहेंगी। और दोस्तों, आपको वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करें, शेयर करें।